नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक लीडिंग सीमेंट कंपनी के बारे में। मैं पिछले दिनों में मतलब पिछले एक दिन पहले मैं अल्ट्राटेक सीमेंट के ऊपर वीडियो बना था, तब उसका क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था, तो उसके ऊपर रिजल्ट बनाया था। तो कंपनी बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, फिर भी उसका एस्टिमेट ठीक-ठाक नहीं है, तो इसलिए स्टॉक में गिरावट देखने को मिला। मगर आज के दिन जो स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूँ वो है ACC Cement. आप पहले ही थंबनेल में देख चुके हैं। तो ACC Cement ने पिछले दिनों में जो रिजल्ट पब्लिश किया है वो शानदार रिजल्ट था और इस रिजल्ट के चलते हुए आज के दिन उसमें बहुत तेज़ी दिखाया और उस सेक्टर में मतलब जितने सारे सीमेंट सेक्टर है उसमें आज के दिन एसीसी ने सबसे ज़्यादा तेज़ी दिखाया। तो उसके पीछे बहुत सारे रीज़न है और साथ ही साथ कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया है, किस तरीके से क्वार्टर टू का रिजल्ट क्या है, सारी जानकारी यहाँ पे बताने वाला हूँ। और आप इस स्टॉक में निवेश करके बैठे हुए तो आपके लिए क्या राय होंगे और फ्रेश इशू कर, करना चाहते हैं तो इसके ऊपर आपको क्या राय होंगे, सारे जानकारी यहाँ पे देने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना, बहुत कुछ आपको देखने को और सीखने को मिलेगा। और मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर भी करना। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो पहले मैं इंडाइसेस के ऊपर आ चुका हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं एनएससी साइट, एनएससी के वेबसाइट में जाएंगे तो इस इंडाइसेस मिल जाएगा। तो एसएससी जो है वो Nifty 50 में नहीं आते, वो Nifty नेक्स्ट 50 में के 50 के अंदर आते हैं, जिसका आज का दिन का सबसे अच्छा टॉप रैंक का जो स्टॉक है वो है एसएससी। तो एसएससी का आज का दिन टॉप गेनर है, मतलब Nifty नेक्स्ट 50 का जितने सारे शेयर्स है उसमें टॉप गेनर है एसएससी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एसएससी का जो परफॉर्मेंस है आज के दिन का करीबन करीबन 95 पॉइंट, मतलब 100 पॉइंट मान के चलिए यहाँ पे जाम देखने को मिला। और साथ ही साथ यहाँ पे 4.24% का यहाँ पे टोटल आज के दिन इसका प्रॉफिट देखने को मिला, मतलब गेन देखने को मिला। तो इसके पीछे जो बिग रीजन है वो है क्वार्टर टू का रिजल्ट। कंपनी क्वार्टर टू का रिजल्ट शानदार पब्लिश किया है, तो इसी का नजरिया आज देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आज के दिन करीबन करीबन साढ़े चार परसेंट का यहाँ पे साढ़े चार परसेंट का यहाँ पे जंप देखने को मिला, आ, करीबन करीबन 4.64%। तो इस परसेंटेज को मैं आ, अभी मार्केट रनिंग है तो इस डेटा भी चेंज हो सकते हैं। तो आपको मैं सिर्फ यही दिखाना था कि कंपनी इस तरीके से किस तरीके से परफॉर्मेंस किया, तो इसलिए आज ही के दिन Nifty नेगेटिव में है, मतलब Nifty आज भी नेगेटिव 10 में है, फिर भी एसीसी ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस क्यों किया, उसके पीछे जो बिग रीज़न है वो है क्वार्टर टू का रिजल्ट। तो उस रिजल्ट के बारे में यहाँ पे आपको सारे जानकारी आपको दिखा रहा हूँ, आप एक बार ध्यान से देख लेना, तब आपको पता चलेगा कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया है। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर टू का रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वार्टर टू का जो रिजल्ट है, यहाँ पे एसएससी का जो क्वार्टर टू का रिजल्ट है वो रिजल्ट के सामने आपको डिटेल्स में दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए ये जो डेटा है यहाँ पे क्वार्टर टू का डेटा है, मतलब क्वार्टर टू का रिजल्ट का डेटा है, ये पिछले क्वार्टर वन का रिजल्ट का डेटा है और ये है पिछले सालों का क्वार्टर टू का रिजल्ट। ये सारे डेटा आपको सामने में आपको पेश करूँगा, एक एक करके आपको दिखाऊँगा कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया है। तो टोटल इनकम के बारे में बात करूँ, कंपनी जिस तरीके से इनकम किया है उसके हिसाब से आप सिर्फ फिगर देख लीजिए, यहाँ पे मिलियन में है, लाखों में है, करोड़ों में है, कुछ भी हो, आप सिर्फ फिगर देख लीजिए तभी आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे 3812 यहाँ पे टोटल इस क्वार्टर में टोटल इनकम किया। पिछले क्वार्टर में था 3900 करोड़ और पिछले सालों में था 3500। मतलब देखा जा रहा है यहाँ पे, यहाँ से यहाँ पे देखा जा रहा है कि इनकम में पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, मगर पिछले जो क्वार्टर था उसमें यहाँ पे थोड़ा सा मुझे नेगेटिव मतलब माइनस में आपको देखने को मिला। तो इसका जो पहले ही आपको इनकम में थोड़ा सा आ, कम देखने को मिला पिछले क्वार्टर से, मगर पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो बहुत शानदार यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। तो साथ ही साथ यहाँ पे टोटल जो एक्सपेंस है, कंपनी कितने एक्सपेंस किया उसके भी देख लीजिए। कंपनी 3200 यहाँ पे टोटल एक्सपेंस किया इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में 3169 एक्सपेंस किया था और पिछले सालों में 3042 में एक्सपेंस किया था। तो ओवरऑल बात करूँ तीनों डिपार्टमेंट को एक साथ जोड़कर तो एक्सपेंस भी इसको इस क्वार्टर में ज़्यादा ही किया है। तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट का डिटेल्स दिख, दिख जाएगा। तो प्रॉफिट पे करने के बाद कंपनी जो प्रॉफिट किया है उसके बारे में एक बार थोड़ा आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो टोटल इनकम है, टोटल यहाँ पे देखिए कॉम्प्रिहेंसिव जो इनकम है वो टोटल इनकम देख लीजिए 449, 449 ये जो फिगर है पिछले क्वार्टर में 533 था। मतलब इस क्वार्टर से कंपैरिजन करूँ तो यहाँ पे पॉजिटिव था, यहाँ पे नेगेटिव मुझे देखने को मिला। मगर पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो पिछले सालों में थ्री थाउ थ्री हंड्रेड सिक्सटी थ्री था, तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड से डायरेक्ट फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन और यहाँ पे जो जंप है वो है पॉजिटिव टेन। तो इसी का जो अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिला, तो इसीलिए इस मतलब क्वार्टर ने पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया। तो इसीलिए आज के दिन कंपनी ने एक अच्छा खासा तेज़ी दिखाया, करीबन करीबन साढ़े चार परसेंट का यहाँ पे तेज़ी देखने को मिला। तो कंपनी के ईपीएस के बारे में बात करूँ तो पिछले क्वार्टर में देखिए 28 ईपीएस था, पिछले सालों में 19 था और इस साल में 23 हो चुके हैं। मतलब ईपीएस भी पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ ग्रोथ हुआ है। मगर हर डिपार्टमेंट में आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा, पिछले जो क्वार्टर था उससे कंपैरिजन करूँ तो इस क्वार्टर में उतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस मुझे नहीं देखने को मिल रहा है। तो सेगमेंट वाइज बात करूँ तो कंपनी जो जितने सारे सीमेंट सीमेंट है और यहाँ पे देखिए रेडेक्स मिक्स कंक्रीट है, वो टोटल कुल मिलाकर देखा जाए जो रेवेन्यू जनरेट किया है वो थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड इस क्वार्टर में है और पिछले क्वार्टर में थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड था और पिछले साल में थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड था। तो ओवरऑल बात करूँ इस क्वार्टर में अच्छा खासा परफॉर्मेंस हुआ, फिर भी क्वार्टर क्वार्टर टू और क्वार्टर वन इस दोनों के कंपैरिजन करूँ तो क्वार्टर वन में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस था, जो क्वार्टर टू में उतना शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पे नहीं देखने को मिला। तो इसलिए आज के दिन अच्छा खासा यहाँ पे तेज़ी देखने को मिला, क्योंकि पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो ज़बरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस हो चुके हैं। तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी ज़बरदस्त मुझे लगता है, क्योंकि इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको शानदार यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो किस तरीके से परफॉर्मेंस किया और उसके बाद यहाँ पे और भी परफॉर्मेंस किया। देखिए एसीसी पी सीमेंट टोटली इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन देखा जाए तो 44,000 करोड़। तो इसका डेटा एक बार आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए टोटल जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसके हिसाब से यहाँ पे टोटल 42 आ, मतलब यहाँ पे 42 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और कंपनी का जो पी आर है वो उन्नीस रुपीज़ है, मतलब नाइनटीन रुपीज़ है। तो पी आर भी ठीक ठाक लेवल में है। और यहाँ पे रिटर्न ऑफ इक्विटी 16 है और return of capital return return of capital employed 16 16 है और रिटर्न ऑफ इक्विटी देखिए 12 है। इस दोनों के कंपैरिजन करूँ तो दोनों ही मुझे उतना खास नहीं लगा जो होना चाहिए था। तो यहाँ पे फेस वैल्यू अभी भी दस रुपये है, मतलब कंपनी अभी भी स्प्लिट नहीं कर चुके हैं। तो बहुत बार कंपनी बोनस दे चुके हैं, मगर कंपनी अभी भी कंपनी के शेयर में स्प्लिट नहीं किया है। और साथ ही साथ कंपनी के जितने सारे पोर्स एंड कॉन्स है, मतलब जितने सारे पोर्स को मुझे पॉजिटिव न्यूज़ बोलूँगा और कॉन्स को नेगेटिव न्यूज़ बोलूँगा। तो इस दोनों को कंपैरिजन करूँ तो company total almost debt free company है और कंपनी सी परसेंटेज भी ज़बरदस्त देते हैं। ट्वेंटी वन परसेंट का सी परसेंटेज पाँच साल में दे चुके हैं। कंपनी यहाँ पे देखिए डिविडेंड भी ज़बरदस्त देते हैं। तो ये पॉजिटिव न्यूज़ था और नेगेटिव इफेक्ट जो है वो है कंपनी सेल्स ग्रोथ बहुत कम है, 3.32 परसेंट का सेल्स ग्रोथ पाँच साल में, वो भी पाँच साल में मात्र तीन परसेंट का सेल्स ग्रोथ कंपनी ने किया है। तो कंपनी है रिटर्न ऑफ इक्विटी देखिए तीन साल में रिटर्न ऑफ इक्विटी भी बहुत कम है, थर्टीन रुपीज़। मैं हमेशा आपको कहते आया है कि फिफ्टीन के ऊपर होना चाहिए तभी थोड़ा सा अच्छा खासा माना जाता है। तो कंपनी का कॉम्पिटिटर के हिसाब से जितने सारे उसका सीमेंट कंपनी है उसके हिसाब से कंपनी थर्ड नहीं फोर्थ नंबर पोजीशन में आता है, क्योंकि नंबर वन कंपनी है अल्ट्राटेक सीमेंट, जिसके ऊपर रिजल्ट में पब्लिश किया था तब उसके ऊपर वीडियो बना दिया था। आप नहीं देखे तो उसको जाकर आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। श्री सीमेंट ये भी अच्छा खासा कंपनी है, अंबुजा सीमेंट ये भी अच्छा खासा कंपनी है। तो सारे कंपेरिजन करूँ तो कंपनी फोर्थ नंबर पोजीशन में आते हैं। तो एसीसी सीमेंट भी खराब नहीं है, कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे ज़बरदस्त लगता है, क्योंकि कंपनी के साल भर जो परफॉर्मेंस है, कंपनी सालों साल जिस तरीके से नेट प्रॉफिट कर रहा है उसके हिसाब से मुझे ज़बरदस्त इस कंपनी लगते हैं। क्योंकि देखिए हर सालों में आपको ज़बरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। मैं टोटल यहाँ पे मार्किंग करके रखा हूँ, आप साल भर यहाँ पे फिगर देख सकते हैं। और यहाँ पे इस सालों में अभी 2020 चल रहा है, तो इस साल में करीबन देखिए 2000 करोड़ का टोटल प्रॉफिट यहाँ पे कंपनी ने किया है। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी का जो परफॉर्मेंस मुझे सब कुछ ठीक ठाक लगा, मगर एक चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगा, वो है कंपनी का C A G R percentage return. मतलब देखिए आप रिटर्न के लिए ही तो शेयर में इन्वेस्ट करते हैं, तो रिटर्न आपको इस कंपनी में उतना अच्छा खासा नहीं मिला। मैं आपको एक बार डेटा दिखा देता हूँ, देखिए एक साल में छोड़ दीजिए, एक साल में कोरोना के लॉकडाउन के बाद कोई भी सेक्टर में ज़बरदस्त तेजी देखने को मिला तो 42% का रिटर्न दिया। तीन साल में मात्र 16%। मैं आपको हमेशा कहता हूँ कोई भी कंपनी में 20% से ज़्यादा आपको रिटर्न मिल रहा है, मतलब कंपनी आपको ठीक-ठाक रिटर्न दे रहा है। तो यहाँ पे 20% नहीं दिखने को मिला, पाँच साल में मात्र 7%, दस साल में मात्र 7%। तो ये, ये चीज़ मुझे ठीक-ठाक नहीं लगा, क्योंकि रिटर्न ऑफ इक्विटी भी देखिए उतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे मुझे नहीं देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पे रिटर्न ऑफ इक्विटी जो है वो 15 एवरेज देखा जाए तो 15 के नीचे है, 15% का नीचे है। तो इस परसेंटेज को भी आपको देखना चाहिए। सेल्स ग्रोथ भी देखिए, प्रॉफिट ग्रोथ भी और सेल्स ग्रोथ भी दोनों ही यहाँ पे वीक लगा। प्रॉफिट ग्रोथ ठीक-ठाक चल रहा था, मगर सेल्स ग्रोथ टोटली वीक लगा। तो ये सारे पैरामीटर आपके सामने मैं रख चुका हूँ और सिर्फ एक चीज़ आपको दिखाना है, वो है शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए करीबन करीबन 54% होल्डिंग्स प्रमोटर के पास है, और जो अच्छी बात है 50% के ऊपर है। एफ I देखिए 13%, D I nineteen percent, government point one five percent stake यहाँ पे खरीदारी करके रखा है। पब्लिक देखिए 12.35% का होल्डिंग करके रखा है। तो ओवरऑल इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे ख़राब नहीं लगता, मगर कंपनी का कुछ इशू मुझे ख़राब लगा, जो इसका sales growth, return of equity, return of capital employed उतना ग्रोथ अच्छा नहीं है। तो आप इस टाइप स्टॉक में निवेश करना चाहते हैं तो थोड़ा निवेश करिए, ज़्यादा निवेश मत करिए। कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, मगर कंपनी का सेल्स ग्रोथ और सी ए जी आर परसेंटेज उतना मुझे खास नहीं लगा। तो आपके राय होंगे कि आप इसमें ज़्यादा निवेश करेंगे कि कम निवेश करेंगे, और आप इसमें निवेश करके बैठे हुए तो आप जरूर पेशेंट के साथ बने रहिए। कंपनी में अच्छा खासा आपको परफॉर्मेंस जरूर दिखाएगा। सीमेंट कंपनी बहुत दिक्कत में है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन कंपनी उतना तेज़ी से ग्रोथ नहीं हो रहा है। तो राकेश जी का कहना है कि फ्यूचर में कंस्ट्रक्शन कंपनी, मेटल सेक्टर और सीमेंट सेक्टर और जितने सारे कंस्ट्रक्शन सेक्टर है वो अच्छा खासा तेज़ी दिखा सकते हैं। देखिए ये जो डेटा है वो उनका कहना है, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना चुका था, उसका भी आप वीडियो देखें तो आपको ज़रूर पता है। तो आशा करता हूँ इस कंपनी के बारे में सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।